ओम परमात्मने नमः। पूर्व श्लोक में भगवान ने वैराग्यवान योग भ्रष्ट का तत्वज्ञ योगियों के कुल में जन्म होना बताया। अब वहां जन्म होने के बाद क्या होता है यह बात आगे के श्लोक में बताते हैं। तो तत्र तम बुद्ध संयोगम लभते पौर्वदेहिकम यतते च ततो भूयः संसिद्धौ कुरु नंदन। अर्थात तत्र तम बुद्ध संयोगम लभते पौर्वदेहिकम, तत्वज्ञ जीवन मुक्त महापुरुषों के कुल में जन्म होने के बाद उस वैराग्यवान साधक की क्या दशा होती है, इस बात को बताने के लिए यहां तत्र पद आया है। पौर्वदेहिकम तथा बुद्धि संयोगम पदों का तात्पर्य है कि संसार से विरक्त उस साधक को स्वर्ग आदि लोकों में जाना पड़ता है। उसका तो सीधे योगियों के कुल में जन्म होता है, वहां उसको अनायास ही पूर्व जन्म की साधन सामग्री मिल जाती है। तो जैसे किसी को रास्ते पर चलते चलते नींद आने लगी और वह वहीं किनारे पर सो गया। अब जब वह सोकर उठेगा तो उसका रास्ता उतना तय किया हुआ ही रहेगा। अथवा किसी ने व्याकरण का प्रकरण पढ़ा और बीच में कई वर्ष पढ़ना छोड़ दिया, जब वह फिर से पढ़ने लगता है तो उसका पहले पढ़ा हुआ प्रकरण बहुत जल्दी तैयार हो जाता है, याद हो जाता है। ऐसे ही पूर्व जन्म में उसका जितना साधन हो चुका है, जितने अच्छे संस्कार पड़ चुके हैं, वे सभी इस जन्म में प्राप्त हो जाते हैं, जागृत हो जाते हैं। तो यतते च ततो भूय संसिद्धौ, एक तो वहां उसको जन्म कृत बुद्ध संयोग मिल जाता है और वहां का संग अच्छा होने से साधन की अच्छी बातें मिल जाती हैं, साधन की युक्तियां मिल जाती हैं। ज्यों ज्यों नई युक्तियां मिलती हैं त्यों त्यों उसका साधन में उत्साह बढ़ता है। इस तरह वह सिद्धि के लिए विशेष तत्परता से यत्न करता है। अगर इस प्रकरण का अर्थ ऐसा लिया जाए कि ये दोनों ही प्रकार के भोग योग भ्रष्ट पहले स्वर्गादि लोकों में जाते हैं, उनमें से जिसमें भोगों की वासना रही है वह तो शुद्ध श्रीमानों के घर में जन्म लेता है, और जिसमें भोगों की वासना नहीं है वह योगियों के कुल में जन्म लेता है। तो प्रकरण के पदों पर विचार करने से यह बात ठीक नहीं बैठती, कारण कि ऐसा अर्थ लेने से योगियों के कुल में जन्म लेने वाले को पौर्व देहिक बुद्धि संयोग अर्थात पूर्व जन्म कृत साधन सामग्री मिल जाती है, यह कहना नहीं बनेगा। यहां पौर्व दैहिक कहना तभी बनेगा जब बीच में दूसरे शरीर का व्यवधान न हो। अगर ऐसा माने कि स्वर्गादि लोकों में जाकर फिर वह योगियों के कुल में जन्म लेता है तो उसको पूरा अभ्यास कह सकते हैं, जैसा कि श्रीमानों के घर जन्म लेने वाले योग भ्रष्ट के लिए आगे के श्लोक में कहा है। पर पौर्व दैहिक नहीं कह सकते, कारण कि उसमें स्वर्गादि का व्यवधान पड़ जाएगा और स्वर्गादि लोगों के देह को पौर्व दैहिक बुद्धि संयोग नहीं कह सकते। क्यों? कि उन लोगों में भोग सामग्री की बहुलता होने से वहां साधन बनने का प्रश्न ही नहीं है। अतः वे दोनों भोग भ्रष्ट स्वर्ग आदि में जाकर आते हैं, यह कहना प्रकरण के अनुसार ठीक नहीं बैठता। दूसरी बात, जिसमें भोगों की वासना है उसका तो स्वर्ग आदि में जाना ठीक है, परंतु जिसमें भोगों की वासना नहीं है और जो अंत समय में किसी कारणवश साधन से विचलित हो गया है, ऐसे साधक को स्वर्ग आदि में भेजना तो उसको दंड देना है, जो सर्वदा अनुचित है। अब इसके गूढ़ में जाया जाए तो परम पारमार्थिक उन्नति स्व की है और सांसारिक उन्नति पर की है। इसलिए सांसारिक पूंजी तो नष्ट हो जाती है, पर पारमार्थिक पूंजी साधन योग भ्रष्ट होने पर भी नष्ट नहीं होते। पारमार्थिक उन्नति ढक सकती है पर मिटती नहीं और समय पाकर प्रकट हो जाती है। तो पूर्व जन्म में किए गए साधन के जो संस्कार बुद्धि में बैठे हैं उनको यहाँ बुद्धि संयोग कहा गया है। अतः चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन घंटी को दबाएं और कमेंट बॉक्स में राधे कृष्णा लिखें। बोलो जय श्री राधे।